तो hey friends, welcome to my channel ABROCKZZ teams. तो हम आप लोगों के लिए आगे भाई मैच कवर करने, जो कि आज बहुत ही बड़े टीम्स के बीच मैच होने वाला है, लीड्स वर्सेस लीसेस्टर सिटी के बीच दो घंटे तीन मिनट बाद। बात करूँ भाइयों इस मैच की फाइनल टीम आपको लाइनअप्स के बाद कहाँ मिलेगी, तो इस मैच की फाइनल टीम आपको लाइनअप्स के बाद मिलेगी मेरे इस चैनल पर, जिसका नाम है ABROCKZZ Dream eleven teams. तो जिनको नहीं पता भाई उनके लिए मैं बार बार बताता हूँ कि यही मेरा ग्रुप है जहाँ पर आपको फाइनल टीम मिल जाएगी लाइनअप्स के बाद। तो आप ये विनिंग देख सकते हैं I P L की, मतलब एटलीस्ट I P L में अच्छा हुआ क्योंकि I P L में बहुत कुछ ना अनएक्सपेक्टेड होता है। ये आप देख सकते हैं भाइयों I P L की विनिंग। तो चलते हैं आगे भाइयों। तो सबसे मैं मेन बात कर लूँ, जैसे कि आप सारे लोग जानते हैं कि लीड्स वर्सेस लीसेस्टर सिटी में लीड्स के भाई थोड़े दिन अच्छे नहीं चल रहे, क्योंकि मैंने काफ़ी बार देखा है लीड्स को इतनी हल्की हल्की टीमें हरा के जा रही हैं कि मैंने सोच भी नहीं सकता उनके बारे में। तो बात करूँ अगर मैं गोलकीपर की, तो यहाँ से मैं लीसेस्टर सिटी का गोलकीपर ले रहा हूँ जिसका नाम है कैस्पर। तो मैंने कैस्पर को इसलिए चुना है क्योंकि मेरे को अभी भी पूरा भरोसा लीड्स पे है। मैं मानता हूँ लीसेस्टर सिटी भी बहुत ज़्यादा फॉर्म में है, लेकिन मैंने इसलिए चुना है भाइयों इसको क्योंकि यह जो आप प्लेयर देख रहे हैं ना, जिसका नाम है भाइयों कैस्पर, तो ये कैस्पर के अंदर खासियत क्या है कि जब भी ओपोनेंट टीम स्ट्रॉन्ग होती है उतना ये ज़्यादा चलता है। क्योंकि आप कभी भी देख लेना भाइयों, अगर जितने भी जितने बड़े से बड़ी स्ट्रॉन्ग टीम होगी ना, हमेशा उसका गोलकीपर उल्टा ले लिया करो ओपोनेंट टीम का, क्योंकि जब आपका प्लेयर शॉट ऑन टारगेट मारे तो इस प्लेयर को कम से कम चालीस पचास पॉइंट मिले एंड तक। बात करूँ अगर मैं डिफेंडर की, तो यहाँ से लूँगा भाइयों एक प्लेयर जिसका नाम है टी कैस्टने, जो कि आपको बताना चाहूँगा ये प्लेयर बहुत ही ज़्यादा सेफ है। पहले मैंने इसको लेना नहीं था, लेकिन ये सेफ ही इतना ज़्यादा है कि मुझे मजबूरन लेना पड़ा इस प्लेयर को। और आगे से बात करूँ भाई एल एलियंग की, तो भाई लीड्स का टॉप का डिफेंडर, मुझे नहीं पता लोगों ने इनको क्यों नहीं चुना, क्योंकि पिछले वो काफ़ी मैच से नहीं चल रहे, इसलिए लोगों को लगा इस बार में नहीं चलेगा, लेकिन ये गलती आप मत करना। जैसे कि आर कोच को ले लो, तो आर कोच जो कि भाइयों बहुत ही ये भी ज़बरदस्त प्लेयर है, इसने पिछली बार ए वी एल की टीम के आगे अपना अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिखाया था, आप देख सकते हैं, और इनकी टीम को एक क्लीन शीट भी मिली थी, जो कि मतलब ये टीम बहुत ज़बरदस्त विनर थी। एंड चलते हैं आगे, तो आगे से बात करूँ यहाँ से लूँगा एस एस जेलस को, जो कि एस जेलस ये भी हर टीम के आगे अच्छा परफॉर्म करता है। और आज का मैच हमारे लिए इतना मेन है क्योंकि इस टीम ने लिवरपूल हो गई, बड़ी बड़ी जो मैनचेस्टर सिटी, तो उनकी टीम्स के आगे परफॉर्मेंस अच्छी दे रखी है। मैंने देखा है लीड्स को, लीड्स मेरी फेवरेट टीम है, लीड्स हो गई, लिवरपूल एंड मैनचेस्टर सिटी मेरी फेवरेट टीम है भाई। बात करूँ अगर मैं मिडफील्डर की, तो यहाँ से लूँगा एम क्लिच को। एम क्लिच के अंदर एक बहुत ही ज़्यादा खासियत है कि ये प्लेयर, इसी प्लेयर की मिडफील्डिंग बहुत अच्छी लगती है, मतलब ये असिस्ट करने में बादशाह है भाइयों सबका। और भाइयों लीड्स का पता नहीं इसके क्या क्या हो गया, नहीं तो ये प्लेयर अकेला आपको सौ से दो सौ पॉइंट देने की हिम्मत रखता है विदाउट विदाउट असिस्ट के, मतलब सिर्फ गोल ही करता है। फिर ये तीन चार गोल मैंने इसके इकट्ठे देखे हुए हैं भाइयों, थ्री गोल मैंने इसके मैक्सिमम देखे हुए हैं। और आगे से बात करूँ, यहाँ से आपको प्लेयर मिल रहा होगा इसका नाम है यूरी। यूरी को आपको पता है छब्बीस अक्टूबर के मैच में जब हमने लिया था नहीं चला था ये, क्योंकि आर्सेनल के आगे ये टीम फ्लॉप हो गई थी। तो लीसेस्टर सिटी जो कि हम देखा जाए तो भाई ज़्यादातर ऑल ओवर अच्छा ही खेल रहा है, लेकिन लीड्स के साथ जो आज मैच आ गया ना, शायद लीड्स इन पर भारी पड़ जाएगी। और आगे से बात करूँ एन मैंडी की भाइयों, एंड मैंडी थोड़ा सा रिस्की प्लेयर है क्योंकि ये ना बिल्कुल नहीं चल रहा है। एक्चुअली क्या है कि हमारे पास थोड़ा क्रेडिट इशू होने के कारण मैंने इसको मजबूरन लिया है। अगर बाई चांस कोई बहुत बड़ा प्लेयर आज नहीं खेला तो हमारे क्रेडिट मेंटेन हो जाएंगे। बात करूँ स्ट्रेट फॉरवर्ड की तो जे वार्डी जे वार्डी लगातार हर मैच में खेल रहा है, लेकिन अठारह अक्टूबर के मैच में नहीं खेला था क्योंकि इतना रेस्ट मिला क्योंकि भाइयों ये फ्लॉप जा रहा था कुछ प्रीवियस मैचेस से। लेकिन इन्होंने मैनचेस्टर सिटी के भाइयों क्या बोलूँ क्या उनका हाल किया था, तीन गोल इसने मैनचेस्टर सिटी को मारे थे जो कि एक आम बात नहीं है। लीसेस्टर सिटी को पहले मैं हल्के में लेता था, लेकिन जब से इन्होंने मैनचेस्टर सिटी बड़ी बड़ी टीमों को टक्कर दी है तब से ये हल्के में नहीं ली जा सकती। आगे से बात करूँ मेरा फेवरेट प्लेयर जिसका नाम है पैट्रिक बैमफोर्ड। भाइयों इन्होंने पिछले मैच में ए वी एल के सामने तीन गोल इस प्लेयर ने भी मारे थे। तो यार ये दोनों क्या होंगे आप ज़रा सोचो, अलग अलग टीम के हैं तो बराबर की टक्कर ही है। इसमें आप इलेवन जी एल लगाना छः छः अलग अलग कॉम्बिनेशन से। एंड आगे से बात करूँ यहाँ से लूँगा आर मरेनो को। आज आर मरेनो का एक गोल का चांस मुझे लग रहा है क्योंकि लीड्स का ये प्लेयर है और आगे लिसेस्टर है, तो ये अपनी भी कुछ ना कुछ तो दिखाएगा भाइयों। बात करूँ कैप्टन वाइस कैप्टन की, मेरा कैप्टन रहने वाला है अभी के लिए जो आपको बता दूं मेरा ये जो कॉम्बिनेशन है ये सेफ है, लेकिन जो मैं कॉम्बिनेशन के साथ जाऊंगा वो होगा उल्टा, रिवर्स कॉम्बिनेशन होगा वो। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरा कैप्टन है P P P Bamford and vice captain J Vardy. तो ये कॉम्बिनेशन काफ़ी ज़्यादा ऑपोजिट है, लेकिन अगर आपने सेफ जाना है तो आप इस कॉम्बिनेशन को रिवर्स कर सकते हो, लेकिन मैं इसी कॉम्बिनेशन के साथ जाने वाला हूँ भाइयों। मिलता हूँ अगली वीडियो में अगले मैच के प्रेडिक्शन के साथ। अभी के लिए बाय फ्रेंड्स, आपका दिन शुभ रहे।